दोस्तों एक इम्पोर्टेंट नोट है ये component testing के बारे में। एक लाइन में आपको अगर पूरा component testing ध्यान में रखना है तो आप इस लाइन को पढ़ लीजिए बस। फ्यूज, कॉइल, थर्मिस्टर और ट्रांसफार्मर, ये सब कंपो ये चारों कंपोनेंट छोड़ के कोई भी कंपोनेंट ने बीप नहीं करना चाहिए। हमने तो स्टेप बाय स्टेप सभी कंपोनेंट का testing लिख लिया है। ये क, ये चार कंपोनेंट छोड़ के अगर दूसरा कोई कंपोनेंट बीप करना चालू किया तो वो कंपोनेंट क्या हो जाता है, खराब हो जाता है। ये ज्यादातर कंपोनेंट में हमने देखा है। तो दोस्तों testing, जब आप component testing करते हो तो आप एक लाइन में अगर उसको समझ लेना है तो एकदम सिंपल वे से उसको इस तरीके से आप समझ सकते हैं दोस्तों। तो इसी के साथ साथ ये component testing का जो हमारा सीरीज यहाँ पे खत्म हो जाता है। तो इसको आपको बार बार प्रैक्टिस करना है। आपके मल्टीमीटर, आपका जो पीसीबी है उसके ऊपर आपको इसको बार बार प्रैक्टिस करना है। कोई भी आपको दिक्कत आता है, आपको कुछ चीज़ें समझ में नहीं आती है तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर या फिर मुझे कॉल करिए, आपको मैं वहाँ पे गाइड कर दूंगा। धन्यवाद।